इस बासुरी को देख रहे हैं आप? इसकी मधुर धुन सुनकर हर कोई मुग्ध हो जाता है परन्तु इसकी उस पीडा को कोई नहीं समझ सकता जो इसने बास से बासुरी बनने में पाई है पीडा सहकर ही इसमें से सुर निकलते हैं जो मन को शांती देते हैं इसी प्रकात पत्थर से प्रतिमा को देवरूप बनने में छेनी और हतोडी की मार सहनी पड़ती है तभी उसकी पूजा होती है बात ये है कि निर्मान के लिए स्वयम के तूटने का विज्ञान बहुत ही आवश्यक है जब तूटकर चूर हो जाओगे तभी नया अस्तित्व पाओगे अरफार शक्ती पाने से पूर पीडा का भोग करना अवश्यक है यदि पीडा से भागोगे तो शक्ती नहीं पाओगे अभी आप पर निर्मत करता है कि आपको बास बन कर रहना है या बासुरी पत्थर बन कर रहना है ये प्रतिमा के रूप में सजना है ये निर्णय आपका है पिता होना बड़े आनंद का विशह है और जितना बड़ा आनंद है उससे भी अधिक बड़ा उसका उत्तरदायत्व भी आप में सिर्थ कुछ पिता होंगे कुछ संतान और मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप लोग भी अपना उत्तरदायत्व अवश्य पूर्ण करते होंगे हर पिता अपनी संतान के सुख के लिए उसके उजवल भविश्य के लिए रात दिन परिश्रम करता है धन इखटा करता है सुविधाय एकत्तरद करता है आप भी करते होंगे हर पिता को यही लगता है कि उसने अपनी संतान को सब कुछ दे दिया परंतु फिर भी संतान प्रसन नहीं रहती यदि आपको विश्वास नहीं तो आप भी स्वयम अपनी ही संतान से पूछ लीए उनको अवश्य कहीं न कहीं कोई कमी अनुभव होती होगी और इसका केवल एक ही कारण और वो है पिता की भूण उसे लगता है कि उसने अपनी संतान को सब कुछ दे दिया परंतु वास्ताव में वो उसे सबसे अमूल ले विरासत दे ही नहीं पाता और वो अमूल ले वस्तु है समय अपनी संतान को समय दीजे उसे समझिये उसे समझाईये उसके साथ खेलिये और जीवन के मैदान में उसे खेलना सिखाईए उसे संस्कार दीजे उसे उसके मार्क पर चलने दीजे मार्क भटके तो उसे उचित मूड भी दिखाई विश्वास कीजिए इससे अधिक कोई अमूल ले वस्तु आप अपने संतान को नहीं दे सकते युवा अवस्ता भी हमारे जीवन का कितना सुन्दर काल होता है न पाहू में बल मन में कुछ बड़ा कर जाने की चाह आखों में भविश्य के सुन्दर और पूमल सपने और इसी अवस्ता में मनुष्य के भीतर पनपता है प्रेम किसी को देख कर उस पर मन मोहित हो जाता है और फिर मनुष्य अपना सब कुछ उस पर निवचावर कर देना चाहता है फिर प्रेम की परिनिती होती है विवाह में क्यूं? सबको अपने खटे मीठे संस्मरण स्मरण हो आए ना परंतु यहीं से अधिकतर माता पिता और संतान के मद विचारों का विरोध प्रारंब हो जाता है संतान को लगता है कि उसका चुना जीवन साथी ही उसके लिए उप्युक्त है और माता पिता को लगता है कि संतान अंजाने में भूल कर रही है संतान का तर्क होता है कि उसे विवा किसे करना है ये उसका अधिकार है और माता पिता का तर्क ये होता है कि अब भी जीवन साती चुनने की समझ संतान में है ही नहीं तो इस अवरोध को काटा कैसे जाए उचित निर्णा कैसे लिया जाए इसका एक ही मार्ग है अपने उत्तरदाइदों का भान और अपनों से बड़ों के मापडंडों का भान विवा करने से पूर्व ये जानने ना अवश्यक है कि विवा केवल अपने प्रेम को पाने का मार महीं है अपितु विवा से जीवन का एक नया द्वार भी खुलता है और हर नए जीवन के साथ नए उत्तरदाइदों भी होते और यदि इन उत्तरदाइदों को समझ कर तो विश्वास कीजिए आपका दमपत्य जीवन आनंज से भरा रहेगा और आपको कभी ये पश्टावा नहीं होगा कि आपने कोई अनुचित निर्णे लिया कभी हमें लगता है कि हमारे अपने हमारे हितैशी हमारे माता पिता को हमारे मन की बात ही नहीं समझा रहे जैसे उन्हें हमारे हर कार में हर निर्णे में खोट दिखाई दे रहा हो और ऐसे में हम कर बैठते हैं विद्द्रो ऐसी अवस्था में हमें वही अच्छा लगने लगता है जो हमारी मन की बातों का समर्थन करें हम उसे ही अपना हितैशी समझ लेते परन्तु जो आप से मीठी बाते कर रहा हो वो आपका हितैशी है ये आवश्यक नहीं कुछ विशयले फूल बड़े सुन्दर दिखते हैं कुछ विशयले भल आसाधारन रूप से बड़े स्वादिष्ट होते हैं और ये भी आवश्यक नहीं कि हमारे रोगों का निदान करने वाली आवशधी सदा मीठी हो इसलिए विश और अवशधी में अंतर को परकने का प्रयास करें हो सकता है जो आपके हित की बात कर रहा हो वो आपको संकट के गर्थ में ले जा रहा हो बाद बाद पर आवेश में नार हो सकता है कि आपके माता पिता की कडवी बातों में आपका ही हित छिपा और माता पिता को भी प्रयास करना चाहिए कि यदि उनकी संतान अनुचित निर्णय ले रही है तो उसके अनुचित होने का भान रेम से करवा दबाव और शासन से नहीं चुकि कभी कभी कटू शब्द और कटू बचन अनुचित निर्णय को और पक्का कर देता है हर शब्द अपने आप में इतना शक्तिशाली होता है यदि आप चाहें तो उन्ही शब्दों से सिर्जन कर सकते हैं और चाहें तो नाश भी फिर चाहें सिर्जन और नाश नए संबंधों का हो या फिर नए युख का आज कल सर्वत्र सहन्शीलता की कमी है बाद बाद पर लोग जगड जाते हैं विवाद पर उतारू हो जाते हैं कारण शब्दों का प्रयोग शब्दों का और वचनों का उचित प्रयोग करना सीखिए आपकी आधी समस्याय तो वही समाप्थ हो जाएं शब्द हमारी सबसे बड़ी पूजी उनका सोथ समझ कर धली प्रकार उप्योग करना ही श्रयस कर जो शब्द की महिमा और शक्ति को पहचान गया वो इस श्रिष्टी के आनंद को भी समझ गया आप भी समझिये हम सब जीव अर्थाद जीवन जी रहें और जीवन जीते समय उसके पस्चाद की कलपना भी करते हैं कि मृत्यों के पस्चाद हमें स्वर्ग मिलेगा नर्ग अब सराओ का नृत्य देखने को मिलेगा या यमदूत हमें डंड दे रहे होंगे परन्तु एक प्रश्ण सामने आता है कभी ऐसा हो सकता है कि मृत्यों किसी और की हो और स्वर्ग हमें मिल जाए नहीं हमें स्वर्ग और नर्ग हमारी ही मृत्यों के पस्चाद मिलेगा अर्थाद यदि फल पाना है तो कर्ण स्वयम को ही करना होता है केवल सोचने से कुछ नहीं होता स्वप्न देखने से कुछ नहीं होता उसे पूर्ण करने के लिए स्वयम ही परिश्रम करना होता है तो उठो जागो और लक्ष की प्राप्ति तक संघर्ष कर, चुकि यही एक मार्ग है स्वयम को संतुष्ट करने का, स्वयम को आगे बढ़ाने का इस अग्नी को देख रहे हैं, क्या क्या कर सकती है ये अग्नी? पकाश दे सकती है, भोजन पका सकती है, और चाहे तो हमें जला कर भस्म भी कर सकती है, ये जल हमारी प्यास बुचा सकता है, या हमें दुबो कर मार भी सकता है, तो क्या ये इच्छा इस जल की है कि ये हमारी प्यास बुचाएगा या हमें दुबा कर मार देगा? यह यह इच्छा इस अगनी की है जो हमें प्रकाश देगी जो हमें भोजन देगी या हमें जला कर भस्म कर देगी नहीं जल का गुण है बहना अगनी का गुण है जलना अब यह हमारी इच्छा पर निर्वर करता है कि हम इसका प्रयोग कैसे करते हैं इसी जल और अगनी की भाती ही संसार की हर वस्त संसार के लोग भी होते हैं और ये हम पर निर्भर करता है कि हम उनमें से किसे मित्र बनाते हैं और किने शत्रू शक्ती है पर निर्भर हम पर करता है कि उसे हम अपना उत्तरदाईत पर बनाते हैं या अहंकार धन है परन्तु निर्वर हम पर करता है कि उसे विकास के मार्क पर लगाते हैं या व्यस्न के मार्क पर ईश्वर ने आपको केवल जीवन दिया है परन्तु ये आप पर निर्वर करता है कि आप उसे आदर्श जीवन बनाना चाहते हैं या अभिशापित अपने परिणामों का उत्तरदाई हमारे चैन होते हैं इसलिए आवश्यक है कि अपने चैन को अपनी भावनाओं को उचित रखे